नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. मित्रों, शिक्षा मनोविज्ञान का मॉडल पेपर नंबर 50 लेकर आया हूं। देखिएगा 20 क्वेश्चन यहां पर आपको देखने को मिलने वाले हैं। टारगेट होना चाहिए 20 में से 15 क्वेश्चन सही कर दो। देखिए तो चलिए यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को समझ करके हम करने वाले हैं। वीडियो को पूरा ही देखना साथियों। पहला क्वेश्चन आपके आता है, देखते हैं पहले क्वेश्चन को। प्रश्न नंबर एक, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। मूल्यों के महत्व को बताना, मूल्यों के पालन न करने पर दंडित करना, व्यवहार के अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन और उपरोक्त सभी। तो प्रश्न जो पूछ रहा है उसको समझे एक बार आप, और उसके बाद में बताइए का बताइए कि इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा। साथियों, प्राथमिक स्तर छोटे बच्चों को यदि आपको मूल्यों की शिक्षा देना है तो इसके लिए सबसे बेस्ट विधि क्या रहेगी कि अगर वो मूल्यों का पालन न करेंगे नहीं करेंगे तो क्या आप उनको दंडित करोगे? तो दंडित करना तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा, इसलिए ये गलत हो गया। उपरोक्त सभी भी इस आधार पर गलत हो जाता है क्योंकि दूसरा गलत तो चौथा भी गलत। अब मूल्यों के महत्व को बताओगे या जो अध्यापक का व्यवहार है उसमें मूल्य स्थापित करोगे? तो साथियों, सबसे बेस्ट चीज़ रहती है जो अध्यापक व्यवहार करता है उसमें यदि आप मूल्य स्थापित कर देते हो तो वही मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि कहलाएगी। विकल्प नंबर तीन सही है प्रश्न नंबर एक में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दो पर। दूसरा क्वेश्चन, सही कथन का चयन कीजिएगा। सही कथन का विकल्प एक, संवेदना जीवन का प्रारंभिक व सरल अनुभव है। संवेदना सरल अनुभवों की जटिलता है। संवेदना अनुभव स्मरणात्मक है और संवेदना मस्तिष्क की द्वितीय अनुक्रिया है। कौन सा विकल्प सही रहेगा? संवेदना से संबंधित ये कथन है। अब यहाँ पर संवेदना से संबंधित चार कथनों में से एक कथन आपको सही देखना है, सही वाला जो कथन है वो देखना है, बाकी तीन कथन आपके यहाँ पर गलत है। देखिए पहला कथन क्या कह रहा है, संवेदना जीवन का प्रारंभिक और सरल अनुभव है। भाई प्रारंभिक अनुभव तो है, इसमें कोई दोहराया नहीं है, तो यही आपका राइट आंसर है। संवेदना जीवन का प्रारंभिक और सरल अनुभव है। प्रथम विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर दो में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन की ओर। साथियों तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। मन तथा शरीर का विकास, शरीर तथा हड्डियों का विकास, शरीर तथा हृदय का विकास और आत्मा तथा मांसपेशियों का विकास। तो मनोभौतिक एकता क्या कहलाएगी? बताइए सही विकल्प कौन सा है इसमें तीसरे क्वेश्चन में। मित्रों, मानव जीवन में जो मनो मनो मतलब होता है मन से और भौतिक मतलब बाहरी, भौतिक मतलब बाहरी, तो मन और शरीर का विकास ही मनोभौतिक एकता कहलाती है। मन और शरीर का विकास, विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर तीन में, क्योंकि मनो का मतलब तो मन मन मस्तिष्क से लिया जाएगा और भौतिक का मतलब बाहरी शरीर से लिया जाएगा, तो मन और शरीर का विकास ही मनोभौतिक एकता कहलाता है साथियों। विकल्प नंबर एक सही है तीसरे क्वेश्चन में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चार की ओर। चौथा क्वेश्चन है आपके, एक विद्यार्थी अपने समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार करता है और विद्यालय के मानदंडों को नहीं मानता। इस विद्यार्थी इस विद्यार्थी को जिस साहित्य की आवश्यकता है वह है। विकल्पों को देखिएगा, मनोगत्यात्मक क्षेत्र, भावात्मक क्षेत्र, उच्च स्तरीय चिंतन कौशल और संज्ञानात्मक क्षेत्र। तो कौन सा विकल्प सही रहेगा? प्रश्न को समझे और फिर उत्तर दीजिएगा। प्रश्न क्या पूछ रहा है? कोई भी छात्र है, उसके जो समकक्ष व्यक्ति है, उन समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार का प्रदर्शन किया जा रहा है। कैसा व्यवहार का? आक्रामक व्यवहार का। और जो विद्यालय के मानदंड है उसको भी नहीं माना जा रहा है, तो फिर वहाँ पर उसको संज्ञान, ज्ञान की जरूरत नहीं है, बल्कि उसको भावात्मक क्षेत्र में समझाने की जरूरत है। किस क्षेत्र में? भावात्मक क्षेत्र में। विकल्प नंबर आपका दो सही है चौथे क्वेश्चन में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच की ओर। तो चलिए देख लेते हैं पांचवें क्वेश्चन को। पांचवा क्वेश्चन, संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन किससे संबंधित है? मानसिक विकास से संबंधित है, शारीरिक विकास से संबंधित है, भाषाई विकास से संबंधित है और ध्यान के विकास से संबंधित है। तो संवेदना, संवेदना का मतलब क्या होता है साथियों? हम जब किसी भी चीज़ को महसूस करते हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ को महसूस करते हैं कि भाई ये चीज़ हमारे सामने है, ये चीज़ हमें दिखाई दे रही है या महसूस की जा रही है, तो ये जो कथन है संवेदना वाला, ये मानसिक विकास से संबंध रखता है। किससे संबंध रखता है? मानसिक विकास से। क्योंकि हम जब किसी नई चीज़ को देखते हैं तो क्या मन में आता है, अच्छा ये गाय है, अच्छा ये पेड़ है, अच्छा ये ये चीज़ है, तो इस प्रकार से तो वो संवेदना के माध्यम से हम उसको जानते हैं और फिर उसको कहाँ ले जाते हैं? मस्तिष्क में। तो ये चीज़ हमारे मानसिक विकास से संबंधित है। प्रश्न नंबर पाँच में पहला विकल्प सही है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छः की ओर। छठा क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः है, निम्न में से कौन सा संवेग के बारे में सत्य नहीं है? प्रश्न नंबर छः में संवेग के बारे में जो सत्य नहीं है वो पूछा है।
पहला, बालकों के संवेग लक्षणों से आसानी से पहचाने जा सकते हैं। दूसरा, बालकों के संवेग वयस्कों की तुलना में क्षणिक होते हैं। तीसरा, बालकों में संवेगात्मक नियंत्रण वयस्कों की तुलना में कम होता है। और चौथा, बालकों में संवेगात्मक नियंत्रण वयस्कों की तुलना में अधिक होता है। राइट आंसर बताइए अब इसमें। तो मित्रों, संवेग के बारे में जो चीज़ सत्य नहीं है, पहला कथन देखेंगे। संवेग, छोटे बच्चों के जो संवेग होते हैं लक्षणों से ही पहचान सकते हो, मतलब जो संवेग उत्पन्न होगा वैसे ही लक्षण करेंगे। डर संवेग उत्पन्न होगा तो डरेंगे, लड़ने का संवेग उत्पन्न होगा तो बिल्कुल उसी प्रकार से वो क्रोध करेंगे। तो ये आसानी से पहचान सकते हो लक्षणों से संवेगों को। जो बालकों के संवेग है वो वयस्कों की तुलना में क्षणिक मतलब कम होते हैं, क्षणिक थोड़ी देर के लिए। जैसे बालकों को गुस्सा आया, रोना आया, कुछ भी आया तो वो थोड़ी देर बाद बंद भी हो जाते हैं। वयस्कों को अगर गुस्सा आता है तो गुस्सा ज़्यादा टाइम तक चलता है। बच्चों को एक टोपी दे करके और आप उसके गुस्से को शांत कर सकते हो खिलौना दे करके, लेकिन एक जो वयस्क होता है उसके गुस्से को आप टोपी दे करके या फिर एक दो दो चार रुपए दे करके शांत नहीं कर सकते। तो ये भी सत्य कथन है। तीसरा है, बालकों में संवेगात्मक नियंत्रण वयस्कों की तुलना में कम होता है। बिल्कुल सही बात है। संवेग नियंत्रण संवेग नियंत्रण वयस्क कर लेते हैं, लेकिन बालक संवेगात्मक संवेगों का नियंत्रण नहीं कर पाते हैं। तो ये तीनों कथन तो सत्य है। और चौथा है, बालकों में संवेगात्मक नियंत्रण वयस्कों की तुलना में अधिक, गलत बात है। वयस्कों की तुलना में अधिक नहीं होता है बल्कि कम होता है। तो आपका चौथा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर छः में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात की ओर। सातवां क्वेश्चन है आपके, निम्न में से यहाँ, ठीक है, निम्न में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? बैठने की उचित व्यवस्था, शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की प्रकृति और विषय वस्तु में प्रवीणता। देखिए, अधिगम को प्रभावित करने वाले अनेक कारक होते हैं, जैसे विद्यालय से संबंधित हुए, छात्र से संबंधित हुए, फिर आपके शिक्षक से संबंधित हुए, पाठ्यक्रम से संबंधित हुए, वातावरण से संबंधित हुए, अनेक चीज़ें होती है। तो साथियों, शिक्षक से संबंधित यहाँ पर कारक पूछा है जो अधिगम को प्रभावित करता है। देखिएगा, इन चारों ऑप्शनों में से ये चौथा ऑप्शन ही है जिसका संबंध सीधे तौर पे शिक्षक से बनता है। विषय वस्तु में प्रवीणता, ठीक है, विषय वस्तु में प्रवीणता ही शिक्षक से संबंधित कारक है अधिगम को प्रभावित करने वाला, क्योंकि विषय वस्तु में प्रवीण कौन होगा? अध्यापक। जो चीज़ पढ़ाई जा रही है उसका वो कितना ज्ञान रखता है, उसमें वो कितना प्रवीण है, जो चीज़ बच्चों को पढ़ा रहा है, तो ये चीज़ ही अधिगम को प्रभावित करेगी जो शिक्षक से संबंधित है। चौथा विकल्प सही है प्रश्न नंबर सात में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ की ओर।
आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सीखने के बारे में सही है? बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां यह संकेत करती है कि किसी तरह का सीखना नहीं हुआ। सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक कारकों से प्रभावित हो। सीखने के किसी चरण पर सीखना संवेगात्मक कारकों का प्रभाव नहीं होता है और सीखना मूल रूप से मानसिक प्रक्रिया है। देखिएगा, सीखने के बारे में सही कथन नहीं है, सॉरी सही कथन है वो देखना है आपको। तो बच्चों द्वारा द्वारा की गई त्रुटियां यह संकेत कर रही है कि किसी तरह का सीखना नहीं हुआ। गलत बात है ना ये तो। त्रुटियां करने का मतलब ये थोड़ी कि बालक कुछ सीखा ही नहीं, सीखा है, त्रुटियां की है, वो भी एक सीखने का ही हिस्सा है। सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक कारकों से प्रभावित हो। बिल्कुल सही बात है साथियों, अगर संवेगात्मक कारक बच्चे के अनुकूल है तो सीखना भी उससे प्रभावित होगा, ये तो सही लग रहा है। अगर इससे भी ज़्यादा सही हो गए तो उस पर चलेंगे। सीखने के किसी चरण पर सीखना संवेगात्मक कारकों का प्रभाव नहीं होता, होता है क्यों नहीं होता है। फिर सीखना मूल रूप से मानसिक क्रिया है। तो देखिए यहाँ पर एक तो चौथा और एक दूसरा, दोनों हमको ऐसा लग रहा है कि दोनों सही है। सही सीखने के बारे में सही है, ये पहला और तीसरा तो बिल्कुल गलत है। साथियों सीखना मूल रूप से मानसिक ही नहीं, भावात्मक क्रिया भी मानी जाती है, संज्ञानात्मक क्रिया भी मानी जाती है, तो ये गलत है, बल्कि राइट आंसर है वातावरण सीखना, सीखना उसी वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक कारकों से प्रभावित हो। सेकंड विकल्प आपका सही है। प्रश्न नंबर आठ में आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नौ की ओर। मित्रों नौवां क्वेश्चन, किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया? थॉर्नडाइक ने, पावलोव ने, स्किनर ने और एडविन आर गुथरी ने। तो साथियों प्रश्न नंबर नौ में देखिए थॉर्नडाइक के द्वारा पुरस्कार को महत्व दिया गया है, पावलोव के द्वारा पुरस्कार को महत्व दिया गया है, स्किनर के द्वारा पुरस्कार को महत्व दिया गया है। मतलब इन तीनों ने ही पुरस्कार पर महत्व या पुरस्कार पर बल दिया है, लेकिन एडविन आर गुथरी के द्वारा पुरस्कार पर बल नहीं दिया गया है। साथियों आपका चौथा विकल्प यहाँ पर सही है प्रश्न नंबर नौ में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दस की ओर। दसवां क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस है, निम्न में से कौन सीखने के सही स्तर है? सही स्तर का चयन करना है आपको। पहला है तथ्य, ज्ञान प्राप्त करना, सूचना, बोध और प्रज्ञान। दूसरा है तथ्य, सूचना, बोध, ज्ञान प्राप्त करना और प्रज्ञान। तीसरा है तथ्य, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना, बोध और प्रज्ञान। और चौथा है तथ्य, बोध, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना और प्रज्ञान। तो साथियों यहाँ पर देखिए प्रज्ञान तो सभी में अंत में आ रहा है, तो ये तो सबसे अंत में आना ही आना है।
फिर यहाँ पर देखिए तथ्य भी सभी में शुरू में आ रहा है तो ये भी सभी में आना है। तो मतलब सीखने के लिए सबसे पहले हमारे पास क्या आना चाहिए, तथ्य आना चाहिए। तथ्य के बाद डायरेक्ट बोध नहीं होता है, बल्कि तथ्य के बाद सूचना आती है। तो यहाँ पर हम पहले और चौथे विकल्प को हटा देते हैं। तथ्य के बाद क्या आती है साथियों, सूचना आती है। तो मित्रों देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए तथ्य आएगा और तथ्य आने के बाद में उसके बाद में आती है सूचना। तो इन पहले और चौथे विकल्प को तो हमने हटा दिया है। अब यहाँ पर दूसरा और तीसरा विकल्प बच रहा है। इसके बाद में सूचना के बाद में हमें ज्ञान प्राप्त होता है, फिर बोध होता है और सबसे अंत में प्रज्ञान। बोध पहले नहीं होता है बल्कि ज्ञान प्राप्त करना, उसके बाद में हम उस चीज़ को बोध करते हैं, मतलब समझते हैं। विकल्प नंबर आपका तीसरा सही है यहाँ पर प्रश्न नंबर दस में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या पूछ रहा है आपसे, व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर शिक्षा देने हेतु निम्न में से कौन सा विकल्प उपयुक्त है? बुद्धि के स्तर के आधार पर बालकों को शिक्षा देना, लिंग के आधार पर शिक्षा देना, लिंग के आधार पर गृह कार्य में विभिन्नता और इनमें से सभी। तो व्यक्तिगत विभिन्नता की बात की जाती है तो वहां पर व्यक्तिगत विभिन्नता से तात्पर्य लिंगीय विभिन्नता नहीं होता है, बल्कि मानसिक विभिन्नता कि एक बालक किसमें रुचि रखता है, एक बालक किसमें कितना ज्ञान है कितना ज्ञान नहीं है, वो होती है व्यक्तिगत विभिन्नता। तो बुद्धि के स्तर के आधार पर बालकों को शिक्षा देना ही व्यक्तिगत विभिन्नता कहलाती है। साथियों व्यक्तिगत विभिन्नता का उपयुक्त आधार यही माना जाता है। पहला विकल्प सही है ग्यारहवें क्वेश्चन में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बारह की ओर। साथियों प्रश्न नंबर बारह आपके आता है, विशिष्ट बालक का अर्थ है ऐसे बालक जो सामान्य गुणों का प्रदर्शन करते हैं, ऐसे बालक जो सामान्य से अधिक विशिष्ट गुणों का प्रदर्शन करते हैं, ऐसे बालक जो सामान्य बालकों से कम बुद्धि रखते हैं और इनमें से सभी। तो मित्रों विशिष्ट बालक का मतलब कदापि ये नहीं होता है कि जो सामान्य गुणों का प्रदर्शन करे वो ही विशिष्ट बालक हो। तो पहला गलत और तो चौथा भी गलत। अब ऐसे बालक जो सामान्य से अधिक विशिष्ट गुणों का प्रदर्शन करे या सामान्य से कम बुद्धि रखते हैं, दोनों ही विशिष्ट बालक की श्रेणी में आते हैं। तो यहाँ दूसरा विकल्प भी सही है और यहाँ पर तीसरा विकल्प भी सही है साथियों। प्रश्न नंबर बारह में आगे देखेंगे प्रश्न नंबर तेरह की ओर। तेरहवां क्वेश्चन क्या है आपके, देख लेते हैं प्रश्न नंबर तेरह को। व्यक्तित्व को मापने हेतु कभी-कभी व्यक्ति के सामने असंरचित उद्दीपक परिस्थिति रखा जाता है, ऐसे माप को कहा जाता है वस्तुनिष्ठ माप, प्रक्षेपीय माप, आनुभविक माप और आत्मनिष्ठ माप।
तो देखिए, व्यक्तित्व को मापने हेतु, व्यक्तित्व का मापन कर रहा है, कभी करने की कोशिश की जा रही है, और आप कभी-कभी व्यक्ति के सामने जो असंरचित उद्दीपक होते हैं, असंरचित मतलब अस्पष्ट, उनको रखा जाता है, तो उसके माध्यम से यदि व्यक्तित्व का मापन करें तो उसको प्रक्षेपी माप कहा जाता है। प्रक्षेपी, अचेतन मन के आधार पर। विकल्प नंबर आपका दो सही है। प्रश्न नंबर तेरह में आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह की ओर। साथियों, प्रश्न नंबर चौदह है, आलपोर्ट द्वारा प्रतिपादित व्यक्तित्व की परिभाषा में व्यक्तित्व के बाहरी गुणों पर अधिक बल डाला है, भीतरी गुणों पर अधिक बल डाला है, दोनों तरह के गुणों पर अधिक बल डाला है और संगठनात्मक गुणों पर अधिक बल डाला है। जो आलपोर्ट ने अपना सिद्धांत दिया है साथियों व्यक्तित्व का, इसमें शील गुणों के बारे में इन्होंने बताया है। तो सबसे ज़्यादा बल इन्होंने जो भीतरी शील गुण होते हैं व्यक्ति के अंदर उन पर डाला है। विकल्प नंबर आपका दूसरा सही है, बाहरी पर नहीं डाला है, भीतरी जो शील गुण होते हैं उन पर सर्वाधिक बल इनके द्वारा दिया गया है साथियों। दूसरा जो विकल्प है प्रश्न नंबर चौदह में वही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। पंद्रहवा क्वेश्चन है, व्यक्तित्व विकास में वाटसन ने, जे बी वाटसन का नाम सभी ने सुन रखा होगा आपने, तो व्यक्तित्व का जो विकास होता है इसमें वाटसन ने क्या कहा? वातावरण को आनुवांशिकता से अधिक श्रेष्ठ माना है, आनुवांशिकता को वातावरण से अधिक श्रेष्ठ माना है, दोनों का महत्व समान माना है और ग्रंथियों को सबसे महत्वपूर्ण माना है। साथियों, व्यक्तित्व का जो विकास है, देखो वाटसन ने एक परिभाषा दी थी, याद याद आया होगा सभी को कि मुझे एक नवजात बालक दे दो, मैं उसे वो बना सकता हूँ जो मैं चाहूँ। मतलब वो आनुवांशिकता को कुछ नहीं मान सकता, वो सब कुछ किसको मान रहा है? वातावरण को मान रहा है साथियों। तो हम कह सकते हैं कि इन्होंने वातावरण को आनुवांशिकता से अधिक श्रेष्ठ माना है। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर पंद्रह में। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सोलह की ओर। आनुवांशिकता को श्रेष्ठ नहीं माना है बल्कि वातावरण को श्रेष्ठ इनके द्वारा माना गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह देखते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के संगठन का रूप है। व्यक्तित्व के संगठन का रूप पूछा गया है। सामाजिक और आर्थिक रूप है, मनोवैज्ञानिक और शारीरिक रूप है, सामाजिक और राजनीतिक रूप है और मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक रूप है। तो व्यक्तित्व का जो संगठन है वो आध्यात्मिक तो रहेगा नहीं, बल्कि व्यक्तित्व का संगठन माना जाता है मनोवैज्ञानिक और शारीरिक, मतलब शारीरिक जो बाहरी दिखा दिखाई देता है और मनोवैज्ञानिक जो अंदर से है। विकल्प नंबर आपका कौन सा सही है? दूसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर सोलह में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। सत्रहवां क्वेश्चन मित्रों देख लेते हैं प्रश्न नंबर सत्रह को। छिपी हुई वस्तु को ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु इनमें से संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लग जाता है। प्रयोग करना, साभिप्राय व्यवहार, वस्तु स्थायित्व और समस्या का समाधान करना। तो कोई भी छोटा बालक है, अगर वो छिपी हुई वस्तु को ढूंढ लेता है, छिपी वस्तु मतलब कोई भी ऐसी वस्तु जो उसके सामने नहीं है, छिपा दी गई है, उसको फिर भी वो ढूंढ ले रहा है, तो फिर वहाँ पर उसमें वस्तु स्थायित्व का गुण उत्पन्न हो गया है साथियों। तीसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर सत्रह में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर। तो देख लेते हैं अट्ठारहवें क्वेश्चन को। प्रश्न नंबर अट्ठारह, मनुष्य के शरीर की चालक शक्ति कहलाती है इच्छा, अभिप्रेरणा, व्यक्तित्व और तनाव। मनुष्य के शरीर की चालक शक्ति अभिप्रेरणा को कहते हैं। अगर व्यक्ति अभिप्रेरित है किसी भी चीज़ को करने के लिए तो उसको कोई भी नहीं रोक सकता है। किसी भी चीज़ को, नामुमकिन से नामुमकिन चीज़ के लिए अभिप्रेरित होना जरूरी है, उसमें सफल हो सकता है साथियों। इसलिए मनुष्य के शरीर की चालक शक्ति किसको कहते हैं? अभिप्रेरणा को कहा जाता है। कौन सा विकल्प सही है आपका? दूसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर अट्ठारह में। अब देखेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस को। तो साथियों प्रश्न नंबर उन्नीस पूछे पूछ रहा है आपसे, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना, शिक्षक का आदर्श रूप से व्यवहार करना, मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना और उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना। तो सिर्फ उपदेश देने से ही नैतिकता बच्चों में नहीं आ जाती है साथियों, बल्कि जो शिक्षक का आदर्श रूप है उस प्रकार से यदि शिक्षक व्यवहार करे तो अगर शिक्षक नैतिकता से संबंधित व्यवहार करेगा तो बिल्कुल बालकों में भी वैसे ही गुण उत्पन्न जरूर हो जाएंगे। विकल्प नंबर आपका दूसरा सही है उन्नीसवें क्वेश्चन में। अब आज का अंतिम और बीसवां क्वेश्चन, कमेंट करके जाइए वीडियो आपको कैसा लगा और कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं वो भी हमें जरूर बता कर जाए साथियों। देख लेते हैं बीसवें क्वेश्चन को। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में रिक्त स्थान और वापस रिक्त स्थान है। तो यहाँ पर दो रिक्त स्थान दिए गए हैं, इनकी पूर्ति कीजिएगा। निष्क्रिय और सरल है, निष्क्रिय और सामाजिक है, सक्रिय और सामाजिक है और सक्रिय और सरल है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 कहती है कि जो अधिगम है वो अपने स्वभाव में सक्रिय है और सामाजिक है। कैसा है? सक्रिय है और सामाजिक है। थर्ड विकल्प सही है बीसवें क्वेश्चन में। तो आज का ये टेस्ट भी पूरा हुआ साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना नहीं भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।